हेलो फ्रेंड्स मैं फार्मासिस पांजुली साथपूते मेरे इस मेडिसिन चानल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आरजी प्रेक साचेट के बारे में जिसका उपयोग मुख्य रूप से प्रेग्डेंट महिलाओं में किया जाता है साथ ही जो बॉडी बिल्डर वगेरा रहते हैं या फिर जो लोग जिम में जाते हैं वे भी इस साचेट का इस्तिमाल करते हैं तो दोस्तों आगे हम इस वीडियो में इस आरजी प्रेक साचेट के बारे में पूरी विस्तार में जान कर लेंगे कि मतलब इस साचेट को प्रेग्नसी में क्यों प्रिस्क्राइब किया जाता है और साथ ही जो bodybuilder वगेरा है वे इस sachet का इस्तिमाल क्यों करते हैं यानि कि इस sachet के uses क्या है, usage क्या है, site effect, precaution इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी आज हम इस वीडियो में लेंगे और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि इसे कौन कुन सी conditions है जिन में इस sachet का इस्तिमाल नहीं किया जा सकता तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के end तक देखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस आरजी प्रेक साचेट के composition के बारे में की मतलब इसमें कौन कौन से drug को आड़ किया गया है तो दोस्तों इस साचेट में आपको यल आरजी नाइन 3 मिलग्राम की strength में देखने को मिलता है और जो second drug है जिसका नाम है प्रोएंथोसाइनीडाइन जो की 75 मिलग्राम की strength में यहाँ पर देखने को मिलता है दोस्तों यह जो यल आरजी नाइन है यह एक प्रकार का अमाइनो ऐसीर है और जो second drug है प्रोएंथोसाइनीडाइन तो यह plant extract से लिया जाता है दोस्तों उपयोग की बात की जाए तो जादातर गैनेक्टलोजिस्ट इस सैचिट को मुख्य रूप से pregnant महिलाओं में प्रिसक्राइब करती है क्योंकि यल आरजी नाइन फीटर्स की ग्रोथ के लिए काफी महदवपूर्ण होता है महिला के गर्ब में जो बच्चा पल रहा है उसकी ग्रोथ के लिए ब्लर सर्कूलेशन को मेंटेर रखने के लिए यल आरजी नाइन काफी मदद करता है साथ ही दोस्तों ये यल आरजी नाइन हमारी जो इम्मूनेटी सिस्टेम है उसे स्ट्रॉंग बनाने में भी काफी मदद करता है क्योंकि दोस्तों प्रेगनेंसी में हर्मोनल इंबैलेंस के कारण बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं जैसे कि हाई बीपी, दीजीनेस, वीकनेस, खून की कभी, ऐसी रीटी का बढ़ना तो ये सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं प्रेगनेंसी में तो ऐसे कंडिशन में बहुत सारे गाईनेक प्रेगनेंट महिलाओं को हेल्दी और अच्छे फूड लेने के सला देते हैं पानी का सेवन जादा करने की भी सला देते हैं लेकिन फिर भी बच्चे की चारों और पानी की कमी हो जाती हैं तो ऐसे कंडिशन में और प्रेगनसी में हाथ पेरों पर होने वाले सूजन को कम करने का काम भी यह दवा करती हैं इसके अलवा दोस्तों बहुत सारे बौडी बिल्डर वरकाउट से पहले इस सैचेट का इस्तिमाल करते हैं क्योंकि दोस्तों इस सैचेट में प्रजेट एल आरजिनाइन मसल्स को बनाने में हेल्प करता है साथी एनर्जी को भी बनाए रखता है इसलिए बौडी बिल्डर और जिम में जाने वाले लोग इस सैचेट को पानी में घोलकर एज प्री वरकाउट के रूप में लेते हैं दोस्तों यह जो यह जो यह ब्लर सर्कुलेशन को तो मेंटेन करता ही ह साथ ही हर्ट से रिलेटेड सबी प्रोब्लम्स से बचाने का काम भी यह दवा करती हैं दोस्तों इस सैचेट में present pro anthocyanidine जो की plant extract से लिया जाता है तो ये हमारे बालों के लिए हमारे skin के लिए बहुती helpful होता है ये हमें UV rays से बचाता है साथी sun rays के कारण जो burning होती है skin पर या फिर जो tanning वगेरा रहती है या फिर skin damage होती है तो उसे बचाने का का ये प्रो anthocyanidine करता है तो चलिए दोसों अब बात करते हैं इस आरजीप्रेक साचट के dosage के बारे में की मतलब इसे कितनी मातरा में लिया जाता है और इसे किस तरह से लिया जाता है तो दोसों इसका जो dosage ये पूरी दर से patient के medical condition निर्बढ करता है लेकिन नॉर्मली इसे दिन में एक साचट लेने की सला दी जाती है दोसों इसके किस तरह से लिया जाता है इसकी बात करें तो इस एक साचट को पानी में घुल कर सुबह लेने की सला दी जाती है और इसका ये जो dosage ये पंदरा से लेकर एक महने तक दिया जाता है दहान रहे दोसों ये दे किसी व्यक्ति को किड्नी से रिलेजर कोई problem है या फिर vitamin B1 की कमी है तो ऐसे condition में इस साचट का इस्तमाल ना करें दोसों अरजिप्रेक साचट की price की बात करें तो ये आपको अफिर नजी के किसी भी medical shop पर आसानी से 41 रुपय में मिल जाएगा दहान रहे दोस्तों प्रेगनंट महला है इस साचट को without doctor consult ना ले हमेशा डोक्तर की सला ले उसके बाद ही इस साचट का इस्तमाल करें तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही I hope you liked this video if so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe over youtube channel for medicine and health related videos thank you, thank you for watching